Bhool Bhulaiyaa का कल टीजर आप लोगों ने देखा और मैंने सबसे पहले उस पर अपना रिव्यू दिया था। सबसे पहले जैसे मैंने देखा, जैसे टीजर आया तो मैंने फौरन आपको बताया था कितना थर्ड क्लास का यह टीजर है। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सारे भाइयों को सलाम, मैं हूं आपका दोस्त ashusmoothkhan. Diwali में बाप से पंगा ले रहे हैं छोटे से नन्हे से मुन्ने से kartik aryan, BhoolBhulaiyaa 3, समझे? उसको लेके बड़ी हाइप बनाने की कोशिश की जा रही थी, ये फिल्म ये करेगी, ऐसा होगा वैसा होगा, बड़ा बवाल है, सिंघम क्लैश कर रही है। हम भी कभी सोच रहे थे यार ये बहुत बड़ी फिल्म हो सकती है bhool bhulaiyaa 3, बट जब इसका टीजर आया कल मैंने देखा और एक ही नजर में मैंने कहा कि इससे थर्ड क्लास टीजर कोई हो ही नहीं सकता है, समझ रहे हो। इस फिल्म में जो डायरेक्टर है Anees Bazmee, वो काफी ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में जी रहा है बंदा। उसको लग रहा है कि हम बहुत कमाल के डायरेक्टर हैं। अच्छा, उन्होंने अच्छी फिल्में दी हैं, ऐसी कोई बात है नहीं। नो एंट्री दिया है उन्होंने, welcome बनाई है, फिर उसके बाद रेडी फिल्म बनाई, अच्छी अच्छी फिल्में उन्होंने दी हैं। लेकिन ये जो है ना ओवर कॉन्फिडेंस है, जो सिंघम अगेन से भिड़ने का मतलब ओवर कॉन्फिडेंस। एक तो kartik aryan मुझे किसी भी एंगल से वो एक्टर लगता ही नहीं, जिंदगी भर कॉपी करके ही फिल्म बनाता है। मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि bhool bhulaiyaa film Akshay के बिना अधूरी है। मैंने फर्स्ट पार्ट देखा था, सेकंड पार्ट मैंने आज तक नहीं देखा और थर्ड भी नहीं देखूंगा, ये तो क्लियर है यार। kartik aryan की मैंने आज तक कोई फिल्म नहीं देखी है, तो ये तो बनता है यार, इसको भी नहीं देखूंगा। फुल सपोर्ट अपने को सिंघम 3 का शुरू से भी था, तो 100% है ही है यार। बहरहाल bhool bhulaiyaa की बात करें तो फर्स्ट पार्ट जो हम लोगों ने देखा था, akshay kumar का जो कॉमेडी टाइमिंग, जो akshay kumar की प्रेजेंटेशन उसमें थी, वो इतनी तगड़ी थी, चाहे वो ऑटो वाला सीन हो, चाहे वो गोटी गोटी वाला सीन हो, या फिर परेश रावल के नाड़े बांधने वाला, जितनी भी सीन थी, कॉमेडी भी थी, उसमें डर भी था यार, जबरदस्त तरीके से वो महल जो दिखाया था, वो जो बैकग्राउंड म्यूजिक चलती है, गूज बम आता है यार, तगड़ा था। लेकिन इस टीजर में जब कल देखा तो मुझे ये समझ में नहीं आया हंसना है कि डरना है, समझ रहे हो। इसमें विद्या बालन को लाकर ये हाइप बनाने की कोशिश की गई, ये फिल्म बहुत तगड़ी है। तो मैं एक चीज बता दूं, विद्या बालन कोई इतनी बड़ी सुपर मेगा स्टार एक्ट्रेस नहीं है कि जिनके लिए पब्लिक आएगी थिएटर में। बहरहाल, और kartik aryan का जो एक्सप्रेशन आपको पता है, सेम जैसा आप सेकंड में देखे थे, थर्ड पार्ट में वही नजर आ रहा है, कपड़े भी वही नजर आ रहे हैं, लुक भी, और उनका एक्सप्रेशन सेम हर फिल्म में वही होता है। तो इस बंदे से कोई उम्मीद है ही नहीं। मेरे ख्याल से ये फिल्म एक नंबर की थर्ड क्लास होगी। सिर्फ मैंने बोला ना, नई बोतल है लेकिन शराब वही पुरानी है, उसी को फिर से घुमा फिरा के दिखाने की कोशिश की गई है, कुछ नया नहीं है, बकवास है। तो आपने टीजर देखा है, आप मुझे कमेंट करके बताओ आपको कैसा लगा और आपको क्या लगता है कौन जीतेगा।